हलो दोस्तो वेलकम बैक तू माई नीव वीडियो तो दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप फेस्बुक से अपना डाटा किस तरह सेफ कर सकते है अपने का जो मोबाइल डाटा है वो अगर जल्दी खतम हो जाता है तो आप उसे किस तरह बचा सकते हो फेस्बुक अगर आप जादा इस्तेमाल करते हो तो आप ही के लिए ये वीडियो है दोस्तो तो वीडियो में पुरा बने रहे ना तभी आपको ये चीज समझ में आएगी दोस्तो आप अपने मोबाइल का डाटा जो है किस तरह बचा सकते हो दिनका एक जीबी दो जीबी अगर आपको कम पढ़ रहा है और आप फेस्बुक ज्यादा चलाते हो दोस्तो तो ये वीडियो आप ही के लिए है दोस्तो इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि फेस्बुक चलाते हुए भी आप अपना डाटा जो है किस तरह सेफ कर सकते हो दोस्तो तो दोस्तो वीडि पर 3 lines दिख रही है हमें उस पर click करना है जैसी हम उस पर click करते तो हमें scroll करते वी नीचे चले जाना है दोस्तों यहाँ पर आपको एक setting and privacy का option दिखाई देगा उस पर हमें simply click करना है जैसी हम उस पर click करते तो कुछ और option आपके सामने आ जाएगे दोस्तों तो सब में पहला जो option आपको दिख रहा है setting हमें वापिस settings में चले जाना है जैसे हम settings में click करते हैं दोस्तों तो कुछ इस तरह का interface आपके सामने आ जाएगा तो आपको simply scroll करना है यहाँ पर एक option दिखाई देगा आपको media उस पर हमें click करना है जैसी हम यहाँ पर click करते हैं दोस्तों यहाँ पर परसन लेस डाटा बाइ रिडूसिंग वीडियो कॉलिटी दोस्तों आप तो समझी गए होगे जो आप फेस्बुक में वीडियो देखते हो आप उसकी कॉलिटी लेस करके अपना डाटा जो है अप टू 40 परसन आप बचा सकते हो दोस्तों 40 तू 50 परसन डेटा इसमें दोस्तों अगर आप दिन में 1GB डाटा यूज करते हो फेस्बुक सर्फिंग के लिए तो आप वहाँ पे स्रिफ 500 MB में अपना काम चला सकते हो दोस्तों इसमें क्या होगा स्रिफ आपकी वीडियो की कॉलिटी है जो फेस्बुक की वीडियो की कॉलिटी वो थोड़ी ल इसे टिक करते हो दोस्तों तो आपका जो है डेटा सेविंग चालू हो जाएगा तो दोस्तों उम्मीद करता हो आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई तो प्लेस लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें